हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे PGR के बारे में। तो चलिए जानते हैं क्या होता है PGR और फिर किन किन टाइप्स के PGR हैं, कैसे PGR हमें मदद करती है। तो सबसे पहले हम जानेंगे PGR क्या है, यानी plant growth regulators. तो जो PGR है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है जो नेचुरली प्लांट्स में पाए जाते हैं या फिर ये सिंथेटिक रूप में भी पाए जाएंगे जो न्यूट्रिएंट्स के अलावा होंगे। तो ये किस में मदद करते हैं? ये हमारे प्लांट्स को प्रमोट करने में या इनहिबिट करने में या फिर मॉडिफाई करते हैं उनके किसी भी फिजियोलॉजिकल प्रोसेस को। प्रमोट करने का मतलब बढ़ावा देंगे, इनहिबिट का मतलब रोकेंगे या रिटार्ड करेंगे, और फिर जहाँ तक मॉडिफाइड का बात करते हैं तो कुछ चेंजेस लाएंगे जितने भी प्लांट्स में, चाहे वो फ्रूट्स हो या वेजिटेबल्स हो, उनके फिजियोलॉजिकल प्रोसेस में जो भी उसके अंदर प्रोसेस होते हैं उसमें किसी तरह का मॉडिफिकेशन या क्या कहता है प्रमोट करेंगे उनके प्रोसेस में। ये जो PGRs होते हैं plant growth regulator, ये दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं ग्रोथ प्रोमोटर्स और दूसरा होता है growth inhibitors. तो दोनों के बारे में हम लोग जानेंगे, जो ग्रोथ प्रोमोटर्स क्या है उनके एग्जांपल्स, growth inhibitors क्या है उनके एग्जांपल। तो सबसे पहले जानते हैं growth promoter के बारे में। तो growth promoters क्या है? तो ये वैसे नेचुरल या सिंथेटिक कंपाउंड्स है जो हमारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के ग्रोथ को प्रमोट करते हैं, यानी ग्रोथ होने में मदद करता है। तो ये इसमें तीन ऐसे ग्रोथ प्रोमोटर्स हैं जिसको हम लोग PGR के रूप में जानते हैं, plant growth regulator. तो उसमें पहला जो है वो auxin है, जिसमें फिर दो टाइप के होते हैं, एक नेचुरल, तो नेचुरल हो गया IBA, जिसका दूसरा नाम जो हम लोग जानते हैं IBA को, तो वो उसका नाम है इंडोल ब्यूटेरिक एसिड। फिर दूसरा जो क्या कहता है auxin जो नेचुरल रूप में पाया जाता है वो है IAA। IAA का मतलब हो गया indole acetic acid. ये सवाल पूछे जाते हैं जो नेचुरल auxin का नाम बताइए, या फिर क्या कहता है इनमें से कौन सा नेचुरल auxin है। दूसरा जो auxin में है सिंथेटिक टाइप का वो टू फोर डी है, एम सी पी ए है, फाइव टी है, ये auxin का हुआ। दूसरे टाइप का जो growth promoter है वो cytokinin है, जिसमें नेचुरल जी एटीन है और सिंथेटिक में बेंजोइल एडेनिन है, जिसको हम लोग बी ए शॉर्ट में भी जानते हैं। और जो तीसरे टाइप का ग्रोथ प्रोमोटर्स है वो जिब्रेलिन है, जिसको हम लोग जिब्रेलिक एसिड भी कहते हैं। इस, इसमें G A one, G A two, G A three, G A four, G A five के अलग अलग टाइप्स पाए जाते हैं। तो ये सभी थे ग्रोथ प्रोमोटर्स के बारे में। यानी जब ग्रोथ प्रोमोटर्स के बारे में पूछा जाए तो उसमें सिर्फ तीन टाइप्स के हैं, auxin, cytokinin और जिब्रेलिन्स। अब हम लोग बात करते हैं growth inhibitors कौन-कौन से हैं या growth inhibitors क्या है। तो growth inhibitors वैसे ऑर्गेनिक या सिंथेटिक कंपाउंड्स है जो क्या कहता है कंट्रोल करते हैं या प्लांट्स के ग्रोथ को चेक करते हैं, यानी ये इनका काम ही है प्लांट्स के ग्रोथ को चेक करना। तो इसके भी क्या कहता है एग्जाम्पल्स जो है वो है क्या कहता है abscisic acid, जिसको हम लोग aba कहते हैं, फिनॉल्स है, बी नाइन है, फॉस्फोडीन है, मेलिक हाइड्रोजोइड है या सीसोएल है, जिसको हम लोग ट्रिपल सी के नाम से भी जानते हैं। तो ये सभी थे ग्रोथ प्रमोटर्स के बारे में या Growth inhibitors के बारे में, जिसको कंबाइनली हम लोग कहते हैं PGR, plant growth regulators. यानी प्लांट्स, जितने भी प्लांट्स हैं उनके जो ग्रोथ को जो क्या कहता है रेगुलेट करते हैं, उनके कंट्रोल करते हैं, उन सभी को कंपाउंड्स को, या फिर हम कह सकते हैं जो जितने भी सिंथेटिक या ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जो प्लांट्स में पाए जाते हैं, उनको हम लोग PGR के रूप में जानते हैं। तो अक्सर इनसे हर बार अलग-अलग कंपटीशन एग्जाम पे इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, फिर हम अगले वीडियो में आपसे दूसरे टॉपिक पे चर्चा करेंगे। धन्यवाद।